दोस्तो अगर आप इंस्टाग्राम योजर है तो आज वाली इस वीडियो के अंदर माँ आपको बताने वाला हूँ अगर आपको इंस्टाग्राम पर कुछ इस तरह का एरर देखने को मिलता है तो इस प्रोब्लम का सोल्यूशन आपके इस तरह से कर सकते हैं कंप्लीट जनकारी आपके साथ शेर करने वाला हूँ तो आपको हमारे साथ इस वीडियो के अंदर एंड तक बने रहना है वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करियेगा अगर दोस्तो आप हमारे चैनल पर नए है और पहली बार आए है और आपने तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बेल एकन को प्रेस नहीं किया है अगर वीडियो पसंद आए तो बेल एकन को प्रेस करिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं इसके solution की तरफ, वीडियो के अंदर 2-3 step भी बताऊंगा जिनको अगर आप follow कर लेते हैं, तो 100% जो आपकी problem है, इसका solution होने वाला है, तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ, आपको दोस्तों सबसे पहले step के अंदर एक बार अपने phone को restart कर लेना है, क्योंकि गया restart करने से काफी लोग भी problem solve हो जाती है, तो हो सकता है, आपकी भी problem solve हो जाए, अगर दोस्तों फिल भी problem से एडिटीज बनी हुई है, problem solve नहीं होती है, आपको phone की setting को open करना है, आपको निचे की तरफ स्क्रोल करना है, यहाँ प पाली application निकल कर आपके सामने आ जाती है, आपको दोस्तों नीचे से clear data पर click करना, यहाँ से करना, इसका clear catch, और आपको दुबारे से check करना है, क्या आपकी problem solve होई है या नहीं, अगर दोस्तों फिर भी problem same है, आपको इसी page पर आना है, और यहाँ से दोस्तों इस बार करना है इसका clear old data, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बिल्कुल back आना है, एक बार play store को open करिएगा, search bar पर click करिएगा, instagram यहाँ पर search कर देना, तो instagram पर अगर आपको इस तरह से कोई update देखने को मिलती है, तो आप अपने instagram को update करना, और दुबारे से login करना, login करने के बाद दोस् दोस्तों फिर भी a problem solve नहीं होती है, तब दोस्तों आप इसके region की बात कर लेते है, यह problem क्यों आती है, तो फिर finally step की ओर चलेंगे, तो देखिए दोस्तों इस problem के आने के कुछ region हो सकते है, जैसे आप instagram की policy का उलहंगन करते है, जैसे बार बार किसी post पर like, dislike करते है, multiple लोगो को friend request send करते है, या फिर accept करते है, बार बार किसी की post पर comment करते है, या कोई spam link comment कर देते है, तो दोस्तों आपने इस तरह का कोई भी काम किया है, तो हो सकता है, दोस्तों इसी वज़े से instagram ने आपको इस तरह की ये error दिखा दिया हो, तब guys यहाँ से आपको final step की और बढ़ना ह यहाँ पर आपको help वाल option दिखेगा, इस पर click करना है, फिर दोस्तों आपको reported problem पर click करना है, और यहाँ से reported problem पर tap कर देना है, फिर यहाँ से include and continue पर click करना है, इस तरह का interface आपके सामने आ जाता है, यहाँ पर दोस्तों जो आपकी problem उसको आप अच्छे हे describe कर सकते हैं, आप अपने words में भी लिख सकते हैं, या फिल दोस्तों आप इसको यहाँ से देखकर भी लिख सकते हैं, इसके बाद दोस्तों आप नीचे से upload या फिर screenshot पर जाने के बाद इस problem का जो screenshot आउसको एड कर देना, और यहाँ से send बटन पर click कर देना, जिसके बाद जो आपकी problem है, वो Instagram टीम के पास पहुंच जाती है, और विदी ने वीक आपकी problem का solution कर दिया जाता है, तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, comment करके जरूर बताइएगा, अगर वीडियो की हाल से problem का solution होता है, तो उमीद करूँगा, आप हमारे चानल को subscribe करेंगे, वीडियो को like क करेंगे, अपने दोस्तों की साथ share करेंगे, तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye friends, love you all, take care.